Hello friend, welcome to SD tutorial YouTube channel. Friends, हम लोग सामान्य ज्ञान का आज आठवां प्रैक्टिस सेट सॉल्व करेंगे, जो आपके जूनियर हाई स्कूल सहायक अध्यापक परीक्षा के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होगा। सिलेबस के अनुसार इसमें आपको समसामयिकी, current affairs, पर्यावरण, इतिहास, भूगोल सभी पार्ट से कुल पचास प्रश्न मिलेंगे, जो आपके एग्जाम के लिए ही तैयार किया गया है। तो वीडियो पर लास्ट तक बने रहिएगा और इसका पहले का वीडियो देखना चाहते हैं तो प्लेलिस्ट में जाकर के आप लोग वीडियो को देख सकते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, लाइक कीजिएगा, दोस्तों में शेयर भी कर दीजिएगा, बेल आइकन पर प्रेस कर लीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। तो चलिए क्वेश्चन को शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, फलों में मीठे स्वाद का कारण है। तो फलों में मीठे स्वाद का कारण होता है फ्रक्टोज। ठीक है, डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। फ्रक्टोज जो है फल को, फ्रक्टोज को जो है फल शर्करा भी कहा जाता है। इस प्रकार शर्करा मुख्यतः फलों में ही पाई जाती है। फ्रक्टोज एक मोनोसेकेराइड भी होता है। तो यहाँ पे डी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, आयोडीन की कमी से होता है। तो आयोडीन की कमी से घेघा रोग होता है, आप लोग जानते होंगे, सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। थायराइड हार्मोन्स के उत्पादन के लिए आयोडीन नमक तत्व आवश्यक होता है और शरीर में आयोडीन की कमी से जो है थायराइड ग्रंथ में वृद्धि हो जाती है और आयोडीन की कमी से जो है घेघा रोग हो जाता है। तो ऑप्शन सी आपका इसमें सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कार्बनिक अम्ल अंगूर, इमली तथा केला में प्रचुर मात्रा में विद्यमान रहता है? तो टार्टेरिक अम्ल ये प्रचुर मात्रा में पाया जाता है अंगूर, इमली तथा केला में। ठीक है, यह अम्लता जो है नियामक और खाद्य पदार्थों में एंटीऑक्सीडेंट के रूप में उपयोग किया जाता है। तो यहाँ पे डी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा आनुवंशिक रोग नहीं है, प्रश्न में पूछा है। तो रतौंधी तो ये आनुवंशिक रोग नहीं है, ये तो विटामिन ए की कमी से होता है। ठीक है, तो यहाँ पे ए ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। रंजकहीनता जो है ये एक आनुवंशिक रोग है जिसमें त्वचा, बालों तथा आँखों में मेलानिन नामक रंजक अशांति या पूर्ण रूप से अनुपस्थित होता है। और वर्णा वर्णांधता भी जो है एक एक्स लिंग सहलग्न वंशागति रोग ही है। ठीक है, ये भी जो है आपका वंशानुगत रोग है। और हीमोफीलिया भी जो है एक आनुवंशिक रोग है। तो तीनों आनुवंशिक रोग है, इसमें रतौंधी जो है ये आनुवंशिक रोग नहीं है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही नहीं है पूछा है। तो विटामिन बी ट्वेल्व ये प्रति अरक्तता का कारक है, सही है। विटामिन सी प्रति स्कर्वी कारक है, सही है। विटामिन डी वंध्यता रोधी कारक है, तो ये आपका गलत हो जाएगा, ये सही नहीं है, तो यहाँ पे सी ऑप्शन सही हो जाएगा। विटामिन डी नहीं है बल्कि ये विटामिन ई होना चाहिए था। विटामिन ई जो है ये वंध्यता रोधी कारक माना जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे सी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा क्योंकि प्रश्न में नहीं पूछा है।
अगला क्वेश्चन है, जैव विविधता के ह्रास का मुख्य कारण है। तो प्राकृतिक आवासीय विनाश का होना जो है जैव विविधता के ह्रास का मुख्य कारण माना जाता है। प्राकृतिक संसाधनों के दोहन तथा औद्योगिक उत्पादन एवं नगरीकरण को बढ़ावा देने के उद्देश्य से प्राकृतिक वास का विनाश किया जा रहा है, जो जैव विविधता के ह्रास के लिए जो है सर्वाधिक महत्वपूर्ण कारक माना जाता है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, जिस रूप में पौधे नाइट्रोजन प्राप्त करते हैं, तो पौधे किस रूप में नाइट्रोजन प्राप्त करते हैं? तो ये नाइट्रेट के रूप में प्राप्त करते हैं। यहाँ पे बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। वस्तुतः नाइट्रेट जो है नाइट्रोजन तथा ऑक्सीजन के संयोग से बने हुए यौगिक होते हैं और वानस्पतिक वृद्धि के लिए जो है पौधों को नाइट्रोजन की आवश्यकता होती है और वे इसकी पूर्ति जो है वायु अथवा जल में घुलनशील नाइट्रेट से करते हैं। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, लंदन में आयोजित निम्नलिखित गोलमेज सम्मेलनों में किसमें महात्मा गांधी उपस्थित थे? तो ये द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में, ठीक है, सात दिसंबर जो 1931 से लेकर के जो है एक दिसंबर 1931 के मध्य द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में लंदन में हुआ था और इस सम्मेलन में महात्मा गांधी ने कांग्रेस का प्रतिनिधित्व किया था। तो यहाँ पे भी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, अखिल भारतीय किसान सभा के संस्थापक अध्यक्ष थे। तो अखिल भारतीय किसान सभा के संस्थापक अध्यक्ष जो थे वो स्वामी सहजानंद सरस्वती थे। यहाँ पे भी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अखिल भारतीय किसान की स्थापना जो हुई थी 1936 में हुआ था और ये 1936 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का जो लखनऊ में अधिवेशन हुआ था वहीं पे इसकी जो है स्थापना की गई थी और इसके संस्थापक अध्यक्ष स्वामी सहजानंद थे। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे भारत में स्थानीय स्वायत्त शासन का जनक माना जाता है? तो ये लॉर्ड रिपन को, ठीक है, लॉर्ड रिपन के कार्यकाल में जो है प्रस्तुत स्थानीय स्वशासन प्रस्ताव अठारह सौ बयासी ईस्वी से भारत में आधुनिक स्थानीय स्वशासन का प्रारंभ माना जाता है। तो यहाँ पे डी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है? तो मोतीलाल नेहरू, ये नेहरू रिपोर्ट से, एम के गांधी चंपारण आयोग से, ए सी बोस फॉरवर्ड ब्लॉक से, ये सब सही है। आपका खिलाफत आंदोलन ये एम ए जिन्ना से नहीं था। खिलाफत आंदोलन प्रारंभ करने के लिए गठित खिलाफत कमेटी में जो है शौकत अली और मोहम्मद अली और अबुल आज़ाद कलाम और हकीम अजमल खान, ये सभी इसमें शामिल थे। ठीक है, मोहम्मद अली जिन्ना, ये एम ए जिन्ना इसमें शामिल नहीं थे। तो यहाँ पे डी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अध्यक्ष थे। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अध्यक्ष थे व्योमेश चंद्र बनर्जी, यहाँ पे सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अध्यक्ष थे और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पहला अधिवेशन जो हुआ था अट्ठारह सौ पचासी में हुआ था, इसको भी आप लोग याद रखिएगा। यहाँ पे सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित नदियों में से किसको दक्षिण का गंगा कहा जाता है? तो गोदावरी को दक्षिण का गंगा कहा जाता है, यहाँ पे सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। और गोदावरी नदी जो है ये कावेरी पश्चिमी घाट पर्वत श्रृंखला के ब्रह्मगिरी नामक स्थान से निकलती है। तो इसको भी कभी-कभी पूछा जाता है, याद रखिएगा, सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत में आधे से अधिक सोयाबीन का उत्पादन प्राप्त होता है कहाँ से? तो ये मध्य प्रदेश से होता है, ठीक है। भारत में मध्य प्रदेश में जो है आधे से अधिक सोयाबीन का उत्पादन प्राप्त होता है। इसके बाद अगर देखा जाए तो दूसरे नंबर पे आता है आपका महाराष्ट्र, तीसरे स्थान पे आता है राजस्थान, ठीक है। तो यहाँ पे पहला पूछा है तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाएगा, मध्य प्रदेश। अगला क्वेश्चन है, श्वेत क्रांति संबंध है, संबंधित है। तो श्वेत क्रांति जो है ये दुग्ध, दुग्ध उत्पादन से संबंधित है। और रजत क्रांति अंडा से क्या है, रजत क्रांति है, ठीक है। और नीली क्रांति जो है आपका मत्स्य पालन से है, नीली क्रांति, नीली क्रांति। तो इन तीनों को याद रखिएगा, यहाँ पे भी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी बायोडीजल की फसल है? बायोडीजल की फसल तो जेट्रोफा हो जाएगा, ठीक है। जेट्रोफा बायोडीजल की फसल है। जेट्रोफा पुष्पीय पादपों की प्रजाति का पौधा है जो सूखे तथा विनाशकारी कीटों के, के प्रति जो है प्रतिरोधक भी है। तो यहाँ पे आपका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला है, चिपको आंदोलन संबंधित है, तो ये पादप संरक्षण से संबंधित है, यहाँ पे ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। चिपको आंदोलन जो है पेड़ों की कटाई को रोकने के लिए किया गया था और ये एक महत्वपूर्ण आंदोलन था। सत्तर के दशक में यह आंदोलन पादप संरक्षण की मिसाल बन गया था, यानी पेड़ों की कटाई से या पादप संरक्षण से कह सकते हैं। तो यहाँ पे ए ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, वन्यजीव सुरक्षा अधिनियम कब पारित किया गया था? तो वन्यजीव सुरक्षा अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर में पारित किया गया था। यहाँ पे आपका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला है, अंतर्राष्ट्रीय ओजोन दिवस कब मनाया जाता है? तो अंतर्राष्ट्रीय ओजोन दिवस जो है सोलह सितंबर को मनाया जाता है, ठीक है। ये इसकी शुरुआत जो हुई थी उन्नीस सौ चौरानवे में संयुक्त राष्ट्र महासभा ने जो है प्रतिवर्ष सोलह सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय ओजोन परत संरक्षण दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की थी। और वर्ष उन्नीस सौ सतासी में उन्नीस सौ सतासी में सोलह सितंबर को ही जो है मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल पर हस्ताक्षर किए गए थे। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित ऊर्जा स्रोतों में से कौन सा पर्यावरण को स्वच्छ रखने के लिए सर्वोत्तम है? पर्यावरण को स्वच्छ रखने के लिए सर्वोत्तम है तो वो है सौर सेल, ठीक है, डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। सौर बैटरी या सौर सेल जो है फोटोवोल्टोइक प्रभाव के कारण, प्रभाव के द्वारा जो है सूर्य या प्रकाश के किसी अन्य स्रोत से ऊर्जा प्राप्त करता है। तो यहाँ पे इसलिए पर्यावरण को स्वच्छ रखने में काफ़ी महत्वपूर्ण योगदान देता है सौर सेल। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी आपका सही हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कहाँ सदाबहार वन पाए जाते हैं? तो सदाबहार वन जो है पश्चिमी घाट में पाए जाते हैं ज़्यादा करके, ठीक है। उष्णकटिबंधीय सदाबहार वनों का विस्तार जो है पश्चिमी घाट यानी सह्याद्री, इसको कहते हैं सह्याद्री, और उत्तर पूर्व भारत और अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह के कम से कम 200 सेंटीमीटर से अधिक औसत वार्षिक वर्षा वाले क्षेत्रों में ये पाया जाता है। तो यहाँ पे सी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, पर्यावरण में ग्रीन हाउस गैस प्रभाव में वृद्धि होती है किसके कारण? तो कार्बन डाइऑक्साइड के कारण, ठीक है। ग्रीन हाउस गैस जो है वायुमंडल में उपस्थित वह गैसें हैं जो तापीय अवरक्त विकिरण की रेंज के अंतर्गत विकिरणों का अवशोषण एवं उत्सर्जन करती हैं, और सबसे ज़्यादा वृद्धि करने का कारण है कार्बन डाइऑक्साइड। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के किस अनुसूची में राज्यों एवं संघों का उल्लेख किया गया है? तो पहले ही अनुसूची में है, ठीक है। भारतीय संविधान की प्रथम अनुसूची में जो है राज्यों एवं संघों राज्यों का उल्लेख किया गया है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान की ग्यारहवीं अनुसूची संबंधित है। तो ग्यारहवीं सूची जो है ये पंचायती राज से है, ठीक है। तिहत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे द्वारा जो है संविधान के भाग ग्यारह में ग्यारहवीं अनुसूची जोड़कर जो है पंचायती राज संस्थाओं का संवैधानिक स्तर प्रदान किया है। तो ये ग्यारहवीं अनुसूची जो है ये भाग नौ में है, तो यहाँ पे ए ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, सूचना का अधिकार के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? तो सूचना का अधिकार जो है ये एक विधिक अधिकार है, यहाँ पे सी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। सूचना का अधिकार अधिनियम एक विधिक अधिकार है जिसे सूचना के अधिकार अधिनियम 2005 के तहत नागरिकों को प्रदान किया गया है और सर्वोच्च न्यायालय ने जो है सूचना के अधिकार को अनुच्छेद 19 के तहत शामिल किया है, माना है। तो यहाँ पे सी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान का अनुच्छेद 40 राज्य के सार्थक कदमों हेतु परामर्श देता है तो ग्राम पंचायतों के संगठन के संबंध में, ठीक है। भारतीय संविधान का जो अनुच्छेद 40 है वो राज्य सरकार को पंचायतों के संगठन तथा उसके अधिकार प्रदान करने से संबंधित माना गया है। तो यहाँ पे भी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन भारत संघ राज्य संबंध से संबंधित नहीं है, नहीं पूछा है। तो ये इंद्रजीत गुप्ता समिति, ठीक है, इंद्रजीत गुप्ता समिति का गठन जो हुआ था उन्नीस सौ अट्ठानवे में, चुनाव सुधार एवं जनप्रतिनिधि कानून उन्नीस सौ इक्यावन में संशोधन के लिए सुझाव देने के लिए किया गया था। और इस समिति का मुख्य उद्देश्य था चुनाव कार्यों में राज्य की ओर से धन उपलब्ध कराए जाने की व्यवहार्यता का विशेष अध्ययन करना और उस पर अपना निष्कर्ष देना, ठीक है। तो ये चुनाव सुधार से संबंधित था। तो यहाँ पे आपका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा क्योंकि प्रश्न में नहीं पूछा है।
अगला क्वेश्चन है, योजना आयोग का अंत किस प्रधानमंत्री ने किया है? तो आप लोग जानते होंगे नरेंद्र मोदी के द्वारा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जो है 15 अगस्त 2014 को लाल किले की प्राचीर से स्पष्ट घोषणा किया था कि योजना आयोग के स्थान पर नया संस्थान अस्तित्व में आएगा। एक जनवरी 2015 को नया संस्थान जो है नीति आयोग का अस्तित्व में आया एवं योजना आयोग को इसी दिन समाप्त कर दिया गया था। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, असंगठित श्रमिक सामाजिक सुधार अधिनियम पारित हुआ था। तो ये 2008 में पारित हुआ था, ठीक है। असंगठित क्षेत्र में के कामगारों को सामाजिक सुरक्षा उपलब्ध कराने के उद्देश्य से केंद्र सरकार ने असंगठित श्रमिक सामाजिक सुरक्षा अधिनियम 2000 लागू किया है और राष्ट्रपति ने इस अधिनियम को 30 दिसंबर 2008 को स्वीकृति दी थी। तो यहाँ पे सी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय अर्थव्यवस्था का प्रमुख लक्षण है? तो ये मिश्रित अर्थव्यवस्था भारतीय अर्थव्यवस्था का प्रमुख लक्षण माना जाता है। यहाँ पे आपका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, जनगणना 2011 के अनुसार निम्नलिखित राज्यों में से किस राज्य में पुरुष और महिला साक्षरता दर में अधिकतम अंतर है? तो है उत्तर प्रदेश में, ठीक है। जनगणना 2011 के अनुसार देखा जाए तो उत्तर प्रदेश राज्य में पुरुष और महिला साक्षरता दर में अधिकतम अंतर है। उत्तर प्रदेश में साक्षरता दर कितनी है? तो सड़सठ दशमलव सात परसेंट है। पुरुष की साक्षरता दर जो है वो सतहत्तर पर सतहत्तर दशमलव तीन परसेंट है और महिला की जो है, महिला की सत्तावन दशमलव दो परसेंट है। यानी दोनों में अंतर जो है बीस दशमलव एक परसेंट का है। तो महत्वपूर्ण पॉइंट है, इसको याद रखिएगा। यहाँ पे बी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाया जाता है। तो राष्ट्रीय मतदाता दिवस कब मनाया जाता है? पच्चीस जनवरी को मनाया जाता है। और भारत निर्वाचन आयोग की स्थापना के उपलक्ष्य में और लोकतांत्रिक प्रक्रिया में मतदाताओं और युवाओं की भागीदारी बढ़ाने के लिए जो है यह 25 जनवरी 2011 से ही शुरू किया गया है। और 25 जनवरी 1950 को भारतीय निर्वाचन आयोग की स्थापना भी हुई थी। तो उसी के उपलक्ष्य में मनाया जाता है राष्ट्रीय मतदाता दिवस 25 जनवरी को। इसकी शुरुआत जो है 2011 से हुई थी, ये भी आप लोग याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, कौन सूफी संत महबूब ए इलाही कहलाता था? महबूब ए इलाही कहलाता था तो वो था शेख निजामुद्दीन औलिया, ठीक है। शेख निजामुद्दीन औलिया जो है महबूब ए इलाही कहलाता था। तो यहाँ पे आपका डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, जलियांवाला बाग नरसंहार पर कांग्रेस जाँच समिति की रिपोर्ट के प्रारूप लिखने का कार्य सौंपा गया था किसको? तो ये महात्मा गांधी को सौंपा गया था, ठीक है। जलियांवाला बाग कांड जो हुआ था तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को, इस पर कांग्रेस जाँच समिति की रिपोर्ट के प्रारूप को लिखने का कार्य जो है महात्मा गांधी को सौंपा गया था। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, इंडियन ओपिनियन पत्रिका का प्रथम संपादक थे, तो महात्मा गांधी थे। ठीक है, इंडियन ओपिनियन महात्मा गांधी द्वारा जो है दक्षिण अफ्रीका से वर्ष 1903 में प्रारंभ की गई पत्रिका थी और जिसके प्रथम संपादक पूछा है ना, प्रथम संपादक, तो इसके प्रथम संपादक जो थे मनसुख लाल थे। ठीक है, मनसुख लाल थे। यहाँ पे आपका सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, जो नटाल कांग्रेस के सचिव थे। यह पत्रिका गुजराती, हिंदी, तमिल और अंग्रेजी में प्रकाशित होती थी। तो यहाँ पे डी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, 28 फरवरी 2021 को अठहत्तरवां गोल्डन ग्लोब पुरस्कार वितरण समारोह में सर्वश्रेष्ठ मोशन फिल्म ड्रामा का पुरस्कार किस फिल्म को प्रदान किया गया? तो ये किया गया है नोमैडलैंड को, नोमैडलैंड को। ठीक है, यहाँ पे भी ये ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में सतत विकास लक्ष्यों पर चौथा दक्षिण एशिया फोरम 2020 वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से कब संपन्न हुआ? तो ये संपन्न हुआ है 2 से 3 दिसंबर 2020 के बीच। ठीक है, यहाँ पे ये ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। 2 से 3 दिसंबर में जो है 2020 में मध्य सतत विकास एवं लक्ष्यों पर चौथा दक्षिण एशियाई फोरम 2020 वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से संपन्न हुआ। इसका तो यहाँ पे आपका ए ऑप्शन आपका इसमें सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, 15 दिसंबर 2020 को संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम यूएनडीपी द्वारा जारी मानव विकास सूचकांक 2020 में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ? तो भारत को 131वां स्थान प्राप्त हुआ है। ठीक है, तो यहाँ पे आपका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, 29 जनवरी 2021 को केंद्रीय वित्त एवं कारपोरेट कार्य मंत्री निर्मला सीतारमण ने संसद में आर्थिक समीक्षा 2020-21 पेश किया। इसके अनुसार वित्त वर्ष 2021-22 में भारत की वास्तविक जीडीपी की विकास दर कितने प्रतिशत रहेगी? तो ये 11% रहेगी। यहाँ पे ए ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, 9 फरवरी 2021 को भारत ने किस देश में लालंदर यानी सहतूत बांध के निर्माण के लिए एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए? तो ये अफगानिस्तान के साथ, यहाँ पे बी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, 2 फरवरी 2021 को संपूर्ण विश्व में विश्व आर्द्रभूमि दिवस मनाया गया। इस दिवस का मुख्य विषय क्या है? तो इस दिवस का मुख्य थीम जो था वो आर्द्रभूमि और जल था। यहाँ पे ए ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित दिए गए विकल्पों में से संबंधित संख्या संख्या युग्मों को चुनिए। तो यहाँ पे ग्यारह है, अगर हम ग्यारह का क्यूब करते हैं, ग्यारह का क्यूब करते हैं तो इतना आ जाता है तेरह सौ इकतीस। उसी तरह से हम जब बारह का क्यूब करेंगे, बारह का क्यूब करेंगे तो आपका आ जाएगा सत्रह सौ अट्ठाईस। ठीक है, तो इसको आप लोग कर सकते हैं, आप लोग रफ से, तो सत्रह सौ अट्ठाईस आंसर आएगा। तो यहाँ पे ए ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, एक चूहे को कुत्ता कहा जाए, कुत्ते को नेवला कहा जाए, नेवले को शेर कहा जाए, शेर को सांप कहा जाए, सांप को हाथी कहा जाए, तो पालतू पशु के रूप में किसे पाला जाएगा? क्योंकि चूहा, कुत्ता, नेवला, शेर तथा सांप, सांप में इन सब में केवल कुत्ता ही पालतू पशु है जिसे प्रश्न में नेवला कहा गया है। ठीक है, देखिए एक चूहे को कुत्ता और कुत्ते को नेवला कहा जाए तो हम पालतू पशु कौन सा होता है? कुत्ता होता है। तो कुत्तों को क्या कहा गया है? नेवला कहा गया है। तो यहाँ पे डी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा, नेवला के रूप में उसको पाला जाएगा। अगला क्वेश्चन है, दिए गए विकल्पों में से विषम संख्या युग्म ज्ञात कीजिए। तो विषम कौन सा है? तो यहाँ पे बी वाला है, देखिए माइनस में है, ये ये हटेगा तो ये प्लस हो जाएगा, ये भी प्लस है, ये भी प्लस, ये भी प्लस है, तो सबसे विषम बी वाला है, तो यहाँ पे बी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, यदि हाउस को F Q S U C लिखा जाता है तो चेयर को कैसे लिखा जाएगा? तो यहाँ पे एच से हम जब एफ पे जा रहे हैं तो माइनस दो का डिफरेंस आ रहा है, यानी माइनस दो पीछे जाना पड़ रहा है। इसी तरह से ओ से हम जब क्यू पे जाएंगे तो माइनस दो हो जाएगा, फिर यू से हम एस पे जाएंगे तो माइनस दो हो जाएगा, फिर एस से यू पे जाएंगे तो माइनस दो हो जाएगा, यानी माइनस दो का सीरीज चल रहा है। इसी तरह से हम इसको करेंगे तो सी से माइनस दो जाएंगे तो क्या होगा, ए हो जाएगा। एच से माइनस दो पे जाएंगे तो क्या हो जाएगा, जे हो जाएगा। ए से माइनस दो पे जाएंगे क्या हो जाएगा, वाई हो जाएगा। आई से माइनस दो पे जाएंगे तो क्या हो जाएगा, के हो जाएगा। और आर से माइनस दो पे जाएंगे तो क्या हो जाएगा, पी हो जाएगा। यानी A J Y K P, A J Y K P, यानी डी ऑप्शन इसमें आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कमल को याद है कि उसका जन्मदिन 24 अप्रैल से पहले है और इसकी माता को याद है कि उसका जन्मदिन 22 अप्रैल के बाद है, तो कमल का जन्मदिन अप्रैल की कौन सी तिथि को आता है? कमल का जन्मदिन जो है 24 अप्रैल से पहले तथा 22 अप्रैल के बाद हुआ, यानी 23 अप्रैल को हुआ। यानी 23 अप्रैल उसकी माता मान रही है कि 22 के बाद है और वो मान रहा है कि 24 से पहले है, तो उस दोनों के बीच में 23 आ रहा है, तो यहाँ पे डी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, यदि गत परसों बृहस्पतिवार था तो रविवार कब होगा? यदि गत परसों बृहस्पतिवार था तो आज कौन सा दिन होगा? परसों यानी आज मान लीजिए, आज मान लीजिए शनिवार है, तभी ना परसों जो है बृहस्पतिवार होगा, तो आज शनिवार है तो यानी आगामी वाले कल जो है, आगामी कल जो है क्या हो जाएगा, रविवार हो जाएगा। यहाँ पे सी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कथन में कह रहा है कि भारतीय संग्रहालयों की सुरक्षा केंद्रीय सरकार का दायित्व है। विक्टोरिया मेमोरियल कच्छ राष्ट्रीय संपत्ति है। निष्कर्ष एक कह रहा है कि भारत भारतीय संग्रहालय राष्ट्रीय संपत्ति है, ये तो गलत हो गया। विक्टोरिया मेमोरियल कच्छ जो है ये राष्ट्रीय संपत्ति है, तो पहला तो गलत हो गया। राष्ट्र की ऐतिहासिक संपत्ति का संरक्षण केंद्रीय सरकार द्वारा किया जाता है, ये आपका निष्कर्ष सही हो रहा है इस कथन के अनुसार। तो यहाँ पे दूसरा ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, केवल निष्कर्ष दो इसमें से सही निकल रहा है। अगला क्वेश्चन है, नीचे दो कथन है जिन्हें दृढ़ कथन ए और कारण बताया गया है। तो दृढ़ कथन में कहा गया है कि पठन वैकल्य यानी डिस्लेक्सिया एक मनोवैज्ञानिक विकार है और कारण में बता रहा है कि यह रोग विटामिन की कमी के कारण होता है। ठीक है, तो डिसलेक्सिया जो है एक मनोवैज्ञानिक विकार है, ये तो सही है, कथन ए सही है, लेकिन यह रोग विटामिन डी की, विटामिन की कमी से होता है, ये गलत है। ठीक है, तो यहाँ पे डी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। ठीक है, यह मनोवैज्ञानिक विकार होता है, विटामिन की कमी से नहीं होता है, मनोवैज्ञानिक विकार के कारण होता है। अगला क्वेश्चन है, सोलह फरवरी 2021 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से कहाँ के महाराजा सुहेल देव स्मारक और चित्तौरा झील के विकास कार्यों का शिलान्यास किया? तो ये बहराइच के राजा, ठीक है। सोलह फरवरी 2021 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से बहराइच के महाराजा सुहेल देव स्मारक और चित्तौरा झील के विकास कार्यों की आधारशिला रखी और इसके साथ ही उन्होंने महाराजा सुहेल देव के नाम पर एक मेडिकल कॉलेज भवन का उद्घाटन भी किया। सत्रहवीं शताब्दी के फारसी भाषा के ऐतिहासिक कल्पित तथा मिरात ए मसूदी के अनुसार जो है महाराजा सुहेल देव की इक्कीसवीं सदी में श्रावस्ती के राजा भी थे। तो यहाँ पे सी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा।